Hello everyone, welcome back to my channel life of Rashmi. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो देखिए, मैं आज PattaGobhiKiSabji की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि मैं किस तरह से बनाती हूँ। तो ये देखिए, हरी मिर्च कट करके रख ली हूँ, मटर छील के रख ली हूँ, टमाटर कट करके रख ली हूँ और PattaGobhi और आलू, दो आलू भी छील के धो के रख ली हूँ, PattaGobhi अच्छे से धो के रख ली हूँ और ये गरम मसाले, सॉरी ये बेसिक मसाले जो हैं तो सब मेरे तैयार हैं। तो देखिए, अब मैं गैस ऑन करके उसमें तेल चढ़ा दी हूँ। अब तेल गरम हो गया है तो उसमें मैं सबसे पहले जीरा डाली हूँ और जीरा के बाद फिर मैं राई डाली हूँ। अब ये थोड़ा सा चटक जाएगा, उसके बाद फिर मैं इसमें हरी मिर्च ऐड कर दूँगी। जब हरी मिर्च अच्छे से हो जाएगी उसके बाद फिर मैं जो मटर छील के रखी हूँ उसको डालूँगी और थोड़ा सा हिला के इसको ढक दूँगी, क्योंकि मटर जो है ना उचटती बहुत है, उछलती बहुत है, तो जलने का डर रहता है, इसलिए कभी भी मटर डाल के तुरंत ढक्कन से ढक देना चाहिए। तो इसलिए मैं ढकती हूँ और बीच में देखिए थोड़ा सा चलाऊँगी भी तो हल्का सा खोल के, पूरा नहीं खोलूँगी, ऐसे हल्का सा ऊपर नीचे कर दूँगी ताकि ये ना कि नीचे की जल जाए ऊपर की कच्ची रह जाए। तो ये देखिए अभी मटर हो चुकी है, कलर भी आपको चेंज लग रहा होगा। तो अब उसमें मैं PattaGobhi और आलू जो कट करके रखी हूँ उसको डाल दूँगी और अच्छे से अब उसको मिक्स कर दूँगी। तो अभी देखिए मैं इसमें कुछ भी नहीं डाली हूँ मसालों में, सिर्फ राई, जीरा, हरी मिर्च और PattaGobhi और आलू जो कट करके रखी हूँ वो मैं डाली हूँ बस। अब इसको अच्छे से मिक्स करूँगी और इसमें थोड़ा सा नमक डालूँगी टेस्ट के हिसाब से, जैसा भी नमक कम ज़्यादा जैसे भी खाते हो उस हिसाब से डालना है। तो बस अभी नमक डाल के मैं उसको अच्छे से मिक्स कर ली हूँ और उसके बाद अब इसको ढक के थोड़ी देर पकाऊंगी। तो गैस सिम में ही रहेगी, गैस को हमको तेज़ नहीं करना है और बस एक एक दो दो मिनट में इसको देखना है। और आलू को हमको इतनी पकाना है कि कम से कम सेवेंटी परसेंट पक जाए, थर्टी परसेंट कच्ची रहनी चाहिए। तो आलू हो चुकी थी, उसमें मैं मसाले डाल रही हूँ, जैसे हल्दी पाउडर है, धनिया पाउडर है और कश्मीरी लाल मिर्च है और गरम मसाला। ये सब मसाले डाल के इसको अच्छे से मैं पूरे मसालों को मिक्स कर दी हूँ सब्ज़ी में। और इसके बाद अब मैं इसको ढक के थोड़ी थोड़ी देर चलाऊँगी, मतलब पकाऊंगी, थोड़ी थोड़ी देर में हिलाऊंगी।
तो देखिए इसको मैं दो तीन बार हिलाई हूँ, दो दो एक एक मिनट में। और ये देखिए अभी आलू पक गई, इसको मैं चेक करके देख ली हूँ। और अब मैं बीच में देखिए कैसी जगह बना रही हूँ और इसमें जो टमाटर कट करके रखी हूँ ना, उसको इसमें डालूँगी और पूरी सब्जियों से इसको जो है अच्छे से कवर कर दूँगी, ये इस तरह से। और फिर जो मैं इसमें ढक्कन लगाऊँगी कढ़ाई में तो उसको कम से कम पाँच मिनट तक सिम में ही रहेगी, लेकिन पाँच मिनट तक उसको खोलना नहीं है। देखिए पाँच मिनट हो गए थे, फिर मैं खोली हूँ तो टमाटर बहुत अच्छे से गल चुके हैं। तो टमाटर को फिर हमको अच्छे से मैश करना है, क्योंकि टमाटर सब्जी के साथ में गले हैं ना, तो बहुत अच्छे से मतलब इसका जो रस है वो पूरा सब्जी में आ गया है। और अच्छे से इसको मैंने टमाटर को अच्छे से मैश करके फिर पूरी सब्जी में मिक्स करेंगे। इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और देखिए सब्जी में पानी एक बूंद भी ऐड नहीं करी हूँ, है ना। ये, ये देखिए एक बार मैं फिर चेक कर रही थी, हालांकि हो चुकी है आलू। अब टमाटर मैश करने के बाद फिर इसको ये धनिया मैं हरी कट, हरी धनिया कट करके रख ली हूँ। और इसको अब टमाटर जब मैश किए उसके बाद कम से कम दो तीन मिनट तक इसको हमको थोड़ी देर ढक के और थोड़ी देर फिर खुले में भूंजना है। ये देखिए तो इसका ना अलग टेस्ट आएगा। अब टमाटर को मैश कर दिया ना तो पूरी सब्जी में, में अलग टेस्ट आएगा। तो ये देखिए ढक ढक के मैं थोड़ा सा कर ली हूँ और अब इसको मैं खुला ही भूंजूंगी, अब इसको ढकूंगी नहीं, क्योंकि हमको थोड़ा सा इसको सिर्फ सुखाना है। तो ये देखिए ये सब्ज़ी ऑलमोस्ट हमारी तैयारी हो चुकी, सूख चुकी है। जो भी इसमें एक्स्ट्रा पानी तो था भी नहीं, लेकिन जो भी थोड़ा गीलापन था वो सब हट गया। ये देखिए सब्ज़ी हमारी तैयार हो गई है। और अब इसमें मैं हरी मिर्च, हरी धनिया डाल दूँगी। हरी धनिया का तो अलग ही कलर फ्लेवर सब अलग अलग आ जाता है ना, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो हरी धनिया डाल के ये देखिए मिक्स कर ली और हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई है। ये देखिए कैसी लग रही है। अब इसको मैं प्लेट में निकाल देती हूँ सब्जी को। तो ये देखिए बहुत सच में बनी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी, बहुत ही अच्छी सब्जी बनी थी। ये देखिए मैं प्लेट में निकाल दी हूँ और थोड़ी सी हरी धनिया मैं देखिए कैसी अच्छी लग रही है ना, और थोड़ी सी हरी धनिया मैं बचा के रख ली थी इसकी गार्निशिंग के लिए, क्योंकि सब्ज़ी में हम और किसी चीज़ से तो गार्निश गार्निश कर नहीं सकते हैं। तो ये देखिए हरी धनिया मैं डाल दी हूँ। अब तो और ही बहुत सी अच्छी टेस्टी लग रही है। तो आप लोग देखिए बनाते सभी लोग होंगे, लेकिन इस तरीके से जिस तरीके से मैं बनाई हूँ इस तरीके से भी बना के ट्राई करके ज़रूर देखिएगा कि कैसी बनी। और क्योंकि ना बहुत ही अच्छी टेस्टी बनती है। तो आप लोग को अगर आज की ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे आज की सब्ज़ी थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो फिर प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा, COMMENT करके बताइएगा, SHARE कीजिएगा अपनी फैमिली में, फ्रेंड्स में, और जो लोग भी मेरे चैनल पर आज नए आए हैं या जिन लोगों ने मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, प्लीज़ आप लोग भी मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा जिससे कि नए वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो फिर देखिए ये सब्ज़ी कितनी सुंदर लग रही है, कितनी टेस्टी लग रही है। और हम लोग तो बीच में कई साल हो गए, हम लोग तो PattaGobhi घर में लाना ही बंद, मतलब सब्ज़ी घर में आती ही नहीं थी और बनने की और खाने की तो बात ही छोड़िए। बहुत साल बाद मैं थोड़ा चेंज के लिए अभी मैं फर्स्ट टाइम मंगाई हूँ PattaGobhi और बहुत अच्छी सब्ज़ी बनी थी। आप लोग प्लीज़ ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, इतनी टेस्टी बनी है। इसी तरीके से अगर बना के और COMMENT करके ज़रूर बताइएगा, है ना। बहुत ही यम्मी सब्ज़ी बनी। सभी लोग बोल रहे थे कि बहुत दिन बाद खाए हैं, लेकिन बहुत ही टेस्टी लग रही। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और मिलती हूँ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय।